जनपर साजापूर में थाना कोतवाली पुलिस को एक बड़ी सफलता प्राफ हुई है। 14 नवंबर की शाम को हरपार बल्यान सिक प्रभारी निरक्षक्त थाना कोतवाली के नेत्रुक्त में थाना कोतवाली पुलिस के मुबिर द्वारा सूष्णा मिली एक एक रिक्ष्णा में 403 चोरी का विदुतार बेचने जा रहे है। पर सुसंगत हराओं में अभ्यूक्त पंजी करत कर विद्वेक कारवाई की जा रहे है। पर हार अभ्यूक्तों को शेक्र गिरफतार करनी है को पुलिस्टी प्रासरत। कल कोतवाली ताने पर एक सूचना मिली थी कि एक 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 रिक्ष्णा में 6 व्यक्ती चोरी का विदुतार लेके जा रहे थी। इस सूचना पर ताने कोतवाली ने ततकाल कारवाई की जिसमें एक अभ्यूक्त गिरफतार की है। जिनके पास लगबग दो क्विंटल, चोरी का विदुतार, एक बाराबूर का तमंचा और एक जिंदकार्तुष में। इस सम्मन्द में ताने कोतवाली पर एक मुकतमा दर्श करके वैदाने कारवाई की जा रही है। अखन भारत नीउस के लिए अर्विंद सक्सेना की रिपोर्ट साजापूर। के निर्देशन में थारा निगोही पुलिस को एक बड़ी सफलता प्राप्तु। ताना निगोही त्वारा लगबग एक वर्ष से वांशित चल रहे हैं पुरसकार गोशित अपराधी पूरन और अलीशेर को गिरफतार करने में सफलता प्राप्त की है। यह वो तसकर है और इसके विर्द तसकरी के अभियोफ मंजेकरत हैं यह करीब एक पर सफ़नार चल रहा था जिसके कारण इसके गिरफतारी के लिए 25,000 प्राप्त का पूरसकार गोशित था। निगोही को जन पर यह मुद्बिर की सुचना काहधार पर इसकी एक्जैक्ट लोकेशन मिलने पर इसके गिरफतार करें इसके कब्जे से एक अवय तमन्चा और कार्तुस भी परामत होगा है। इस दौरान इसके दौरान जो अपना कारित किये हैं उसके संब्द में गहनता स्कूर्ष ताज की जा रही है और अग्विन कारवाई की की जा रही है। अकण भारत प्यूस के लिए अर्विन्द सक्षेरा की डिपोर्ट साज आपको